सनिलियोनी के बायोपिक घिर गई है कॉंट्रूवर्सीज के बादल में क्या बड़े परदे पर रिलीस हो पाएगी ये फिल्म या पढ़ जाएगी किसी कानूनी पच्छडे में नमस्कार दर्शकों आपके अपनी चैनल PMS मीडिया की बॉलिवुड से चुड़ी खबरों में आपका बेहत स्वागत है ऐसी खबरें लगातार पाते रहने के लिए हमारे चैनल PMS मीडिया को चल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही नोटिफिकेशन्स के लिए प्रेस करना ना भूलें बेल आइकन पॉन स्टार से लेकर बॉलिवुड की एक्ट्रिस तक का सफ़रताय करने वाली सनी लियौनी ने जब अपनी कहानी परदे पर दिखानी चाही तो इसे कॉंट्रोवर्सी के बाद लोगों ने खेर लिया ये जर्णी एक वेब सेरीज के जर्ये लोगों के बीच आने वाली है कुछी समय पहले इस वेब सेरीज का ट्रेलर रिलीस किया गया था जिसे लोगों ने बेहत पसंद किया लेकिन हाल ही में कुछ ऐसी खबरे सामने आ रही है जो सनी लियौनी की लाइफ पर बेस्ट इस वेब सेरीज के लिए राह का रोड़ा हो सकती है दरसल इस वेब सेरीज पर S.G.P.C. प्रवक्ता दिलशीत सेंग बेवी ने एतरास जटाया है उन्होंने फिल्म में किर्शी स्कॉर के इस्तमाल पर अपत्ती जटाई है उन्होंने कहा है कि सनी लियौनी ने अपना धर्म बदल लिया है इसके बाउजुन वे अपनी फिल्म में कौर शब्द का इस्तमाल कर रही है इस नाम के इस्तमाल से वो सिखों की भावनाओं से किलवार कर रही है हम आपको ये बताना चाहेंगे कि सनी लियौनी अपनी आने वाली वेब सिरीज में खुद अपना ही किर्दा नभा रही है ऐसा पहली बार हो रहा है कि किसी अभनेत्री की जिंदगी पर बायोपिक बन रही है और वो खुद उसमें काम कर रही है यदि कानूनी पिछड़ा नहीं पड़ा और कॉट्रोवर्सीज के बादल छट गए तो ये वेब सिरीज आप 16 जुलाई से चीफाइब पर देख पाएंगे इसी के साथ दीजे इन खबरों से इजाज़त फिर मिलेंगे जल्दी इसी खास कबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार